नमस्कार दोस्तों सरकाई जोबसिन दी मापका बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। कि आपको CCS University में कैसे पास होना है कि पर इस वीडियो को देख चाहिए अगर आप पास होना चाहते हो CCS University में BA हो या MA हो ओके आपका कोई सी भी क्लास हो तो आपको कैसे पास होना हम आपको बता जिते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको से को नबैंक लेने होंगे जो आपने सब ले लिए और वाले सबने यह ले लिए तो इस लेने के बाद आपको क्या करना है आप दूसरी इसका भी ले सकते है पस्का दूसर से पहले हमें कोशन याद करने हैं सारे उसके बाद हमें जो है इन में से जो इंपोर्टेंट आपको लगता है वो कीजिए वरना इस सभी कोशन आपको याद करने हैं इन ही से आप पास हो जाओगे और इसमें जो है आपको इसे याद करने की जुरुत नहीं है इसे आपको लिखेंगे इतना कुछ क्योंकि तो बहुत ज्ञादा लिखना होता तब किसे लिखी हो तो उसके बारे में लिखना बहुत जरूरी है और थोड़ा सा तो आपको याद करना होगा इस की विवेचना करना चीजना करने के लिए आपको सिर्फ कोई पसा आता है तो आपको मिनिममम चार पज बनने ही होंगे और चार पेज को होते हैं उससे होते हैं इस एक दो यानि की जो एक खड़ पेच है कि दोनों तरफ से योसी तब को नमबर मिलें उड़ तया प् göster प्रढकर बने कि आप पास हो जाओ कर अनने के आपको सिर्फ जो है उतने नमबर मिलेंगे जिससे आप पास हो जाओगे फैल तो आप होई नहीं सकते हैं अब लिखने का तरीका मैं आपको बताता हूँ जैसे आत्मत्या तो आत्मत्या हैडिंग डालिए और इसमें आप वहाँ पर आत्मत्या के बारे में लिखिए सबसे प पहले एक पेराग्राफ कंप्लीट करना इसके बारे में उसके बाद आपको आत्मत्या के बारे में लिखना है जो आप सोचते हो उसके बारे में आपको जो आप सोचते हो जो आपने थोड़ा बहुत पड़ा है उसके बार उसे जोड़ने के बाद आपके एक पेज यह ऐसा भर जाएगा ओके ऐसे लिखे जिस्से की पेज आपका भर जाए थोड़ी सी जगह दे दीजिए उसमें और ये इतना पेज आपका भर जाएगा अब बचा दूसरा पेज और दूसरे पेज में आपको जो लिखना है वो ये लिखना है कि जो आपने पहले पेज में लिख दिया उसे पूरे को देख लीजिए आपको पता होगा जब आप लिखोगे तो आपको पता लग जाएगा कि आपने क्या लिखा है तो उसे mix कर दीजिए और दूसरा page भी भर दीए तो इससे क्या होता है आप पास हो जाओगे 100% तो यह तो लिखने का तरीका है तो इसमें जो है और questions आप ऐसे ही ले सकते हो और उन्हें याद किजिए जो back में जो लख होता है paper उसी में से question आजाते हैं जो paper होता है 100% इसमें से आता है paper जितना आप पास हो जाओगे प्रसेंटेश आपको बनानी है तो फिर तो प्रसेंटेश के लिए तो आपको पूरा यी पढ़ना होगा किताब इससे तो काम नहीं चलेगा शब किताब पढ़नी होगी मगर आपको जो पास होना है उसका तरीका यही है अब जो है यहाँ पर आपको मैंने जैसे बताया आपको यह पिरस्टन पत्र जो पीछे दे रखा है यह पूरा याद करना है और इसमें जो है important heading आपको देख लेनी है एक बार पढ़नी है याद नहीं करनी आपको पढ़ना है बस तो कोई विसा भी subject क्यों नहीं हो सब में यही तरीका है बस कुछ में सन याद करने पड़ती है कुछ में जो इनके नाम याद करने पड़ते हैं तो बस यह important बात आपको बतानी थी पास होने का तरीका तो यही है कोई भी सवाल है आपका तो आप comment करके हमसे पूछ सकते हो तो दोस्तों अगर आप और भी वीडियो चाहते हो कि मैं ऐसी और भी वीडियो बनाओ जिससे कि आपकी थोड़ी help हो सके तो मैं और वीडियो बना दूँगा